तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि आईआरसीटी अकाउंट का जो पासपोर्ट होता है उसको हम कैसे चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, हम वीडियो स्टार्ट करें उनसे पहले चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। साथ ही आप हमें सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम वीडियो स्टार्ट करें उनसे पहले एक चीज़ मैं आप लोगों का डाउट जो है सबसे पहले क्लियर कर देना चाहता हूँ। तो कोई ऐसे लोग हैं जो इस वीडियो को देखना चाहते हैं जो कि पासपोर्ट उसको पता नहीं है और अपना पासपोर्ट फॉरगेट करना चाहता है, मतलब कि अपना पासपोर्ट पता करना चाहते हैं, तो उसके लिए मैं जो है नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप चेक कर सकते हैं। ये जो वीडियो है इसमें आपको जो है पासपोर्ट पता है, उसके बावजूद अगर आपको अपना password change करना है IRCTC अकाउंट का, तो उसके लिए मैं जो है ये वीडियो बनाने जा रहा हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में जो है IRCTC का जो रेल कनेक्ट ऐप है इसको ओपन करना है। सो यहाँ से हम फर्स्ट ऑफ ऑल ओपन करेंगे। ये हमारा अलर्ट आ रहा है कोविड नाइन्टीन का, तो हम नीचे से इसे ओके कर देंगे। उसके बाद हमारे सामने इस तरह का जो है पेज टॉप अप ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहले ऊपर में हमको यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन दिख रहा है, तो हम इस पर लॉगिन पे क्लिक करेंगे। और अगर आप इसमें पहले से लॉगिन किए होंगे तो आपको यहाँ पे जो है फोर डिजिट का पिन मांगेगा, नहीं तो आपको यहाँ पे अपना यूजर आईडी और पासवर्ड मांगेगा। तो हमने यहाँ से पहले से लॉगिन करके रखा है, सो हमको यहाँ पे फोर डिजिट का पिन मांग रहा है, तो वो पिन हम यहाँ पे फिल करेंगे। नीचे आपको जो ये कैप्चा दिख रहा है वो कैप्चा फिल करना होगा। उसके बाद आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। तो चलिए ये तीनों चीज़ हम यहाँ पे कर लेते हैं, उसके बाद हम मिलते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो हम जो है यहाँ पे लॉगिन हो चुके हैं। तो इसके लिए कंफर्म करने के लिए आपको माय अकाउंट पे आना है। यहाँ पे देखिए आपको लॉगिन आपका अकाउंट दिखा देगा। तो यहाँ से अगर आपको password change करना है तो होम पे होंगे तो वहाँ से आपको माय अकाउंट पे आ जाना है और यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा आपको देखिए चेंज पासवर्ड का, तो आपको इस चेंज पासवर्ड पे आना है। यहाँ पे हमको तीन इन्फॉर्मेशन फिल करना होता है। चलिए तीनों इन्फॉर्मेशन को हम वन बाय वन डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले ऊपर में हमको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है ओल्ड पासवर्ड का, मतलब कि पुराना जो पासवर्ड है आपके पास जिससे अभी आपने लॉगिन किया था वो पासवर्ड आपको ओल्ड पासवर्ड में डालना होगा और न्यू पासवर्ड में आपको वो पासवर्ड डालना है जो नया आप बनाने जा रहे हैं। और साथ ही नीचे सबसे लास्ट में आपको कंफर्म पासवर्ड है, मतलब कि आप जो नया पासवर्ड बनाएंगे वही आपको कंफर्म पासवर्ड में रीटाइप करना होता है, मतलब कि एक बार फिर से आपको टाइप करना होता है। यहाँ पे एक चीज़ और है जो कि आपको समझना है, अपना जो नया पासपोर्ट बनाने जा रहे हैं वो जो है पासपोर्ट एक स्ट्रॉन्ग पासपोर्ट होना चाहिए। तो इसके लिए यहाँ पे कुछ जो है कंडीशन दिया हुआ है, जिसमें सबसे पहला कंडीशन है कि पासपोर्ट जो है कम से कम आठ करेक्टर का होना चाहिए और मैक्सिमम जो है फिफ्टीन करेक्टर का होना चाहिए। मतलब कि आपके पासपोर्ट का जो साइज़ है वो आठ से पंद्रह करेक्टर के बीच में होना चाहिए। और आप जो पासपोर्ट बना रहे हैं उसमें एक कैपिटल कैरेक्टर, मतलब कि जो ए बी सी डी आप जो लिखते हैं वो उसमें आप एक कैपिटल रखेंगे और वन एक स्मॉल रखेंगे, मतलब कि एक छोटा ए बी सी टाइप का रखेंगे और कोई भी एक नंबर डिजिट मतलब कि वन टू थ्री फोर मतलब जीरो से नाइन तक के बीच में कोई भी एक नंबर डिजिट यहाँ पे आप रखेंगे। तो मैं सजेस्ट करूँगा आप अपने नाम के साथ एक आध mobile नंबर यूज़ कर लीजिए, आसानी से हो जाएगा। नाम में पहला नंबर रखिएगा कैपिटल, बाकी आप स्मॉल में लिखेंगे तो वो पासवर्ड आप यहाँ पे बना सकते हैं। सो चलिए हम ये तीनों इन्फॉर्मेशन सबसे पहले फिल करते हैं यहाँ पे। सो यहाँ पे हमने जो है तीनों पासपोर्ट फिल कर लिया, मतलब कि जो हमारा सबसे पहले में पुराना पासपोर्ट था, उसके बाद न्यू पासपोर्ट, फिर से रीटाइप पासपोर्ट। तो ये तीनों अगर आप फिल कर लेते हैं तो यहाँ से आपको ऊपर में ऑप्शन मिलता है सेव का, तो यहाँ से आप सेव पे क्लिक करेंगे। थोड़ा सा अगर वेट कीजिएगा तो आपको यहाँ पे मैसेज आ जाएगा your passport has been change successfully. और आपको अगर यहाँ पे ओके पे प्रेस करते हैं तो आपको जो है ये लॉगिन वाले पेज पे रीडायरेक्टिंग कर देगा, मतलब कि आपका जो पासवर्ड है वो चेंज हो चुका है यहाँ से। अब जो भी आप यहाँ पे नया पासवर्ड दिए वही पासवर्ड आपके अकाउंट का पासवर्ड हो चुका है। उसे या तो आप कहीं पे राइट डाउन करके रख सकते हैं या आप इसे जो है याद कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से चलिए हम ओके पे प्रेस करते हैं तो हमारा जो है लॉगिन वाला पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से हम जो है अपना यूज़र आईडी ये हो गया, पासवर्ड यहाँ से हम फिल कर लेंगे जो हम अभी फ़िलहाल पासवर्ड बनाए हैं। और यहाँ से नीचे से जो है आपको जो बगल में कैप्चा दिख रहा है वो कैप्चा फिल करना होगा। तो यहाँ से चलिए हम कैप्चा फिल कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ से आपको लॉगिन का ऑप्शन दिख रहा है तो यहाँ से आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। उसके बाद हमारे सामने जो है वेरीफाई होगा हमारा जो यूज़र अकाउंट है। थोड़ा सा वेट कीजिए यहाँ पे। उसके बाद आपको अपना पिन जो है जनरेट करने के लिए बोला जाता है। जैसे कि आप लोगों को पता है कि अगर आप IRCTC का अकाउंट बनाए होंगे तो वहाँ पे आपको पिन बोला जाता है क्रिएट करने के लिए। तो यहाँ से आपको चार अंक का पिन बनाना है। ये पिन इसलिए बनाया जाता है ताकि आपको जो है बार बार लॉगिन के समय पासवर्ड नहीं देना हो, इतना लंबा जो पासवर्ड होता है आठ कैरेक्टर का वो नहीं डालना हो। तो यहाँ से इंटर पिन पे क्लिक करके आप चार कैरेक्टर का कोई भी पिन यहाँ पे फिल करेंगे। जो पिन आप ऊपर डालें वही पिन जो है आपको नीचे कंफर्म वाले में डालना होता है। उसके बाद यहाँ से सबमिट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको बोला जाता है कि आप अपना पिन जो है रिमेंबर रखिए। एक्चुअली आप इस फ़ोन में जब भी आप लॉगिन करेंगे इसके बाद आपको जो है इसी पिन के साथ जो है लॉगिन करना होता है। लेकिन इससे एक बार आप लॉग आउट हो जाएंगे या किसी और फ़ोन में जाएंगे लॉगिन करने के लिए तो वहाँ पे आपको अपना यूज़र अकाउंट और आपको अपना पासवर्ड फिल करना होता है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा जो पासवर्ड है वो चेंज हो चुका है और हम यहाँ पे लॉगिन हो चुके हैं। माई अकाउंट में आके आप अपना डिटेल यहाँ पे चेक कर सकते हैं। सो इस तरीके से जो है यहाँ पे आप अपना पासपोर्ट चेंज कर सकते हैं। पासपोर्ट चेंज करने के बाद आप किसी भी अकाउंट में लॉगिन करेंगे तो आप जो नया पासपोर्ट दिए वही पासपोर्ट से लॉगिन करेंगे। सो ये था एक फुल प्रोसेस जिसमें आपने सीखा कि कैसे जो है हम IRCTC के अकाउंट का password change करते हैं। कहीं पे भी कोई डाउट है comment करके पूछ सकते हैं और ऐसी वीडियो के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए हमें दीजिए थोड़ा सा समय, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द।